मित्रों जीवन में दो लोग बहुत तकलीफ देते हैं एक वो जिससे आपको प्रेम ना हो और उसके साथ रहना पड़े और दूसरा वो जिससे बहुत प्रेम हो हद से ज़्यादा प्रेम हो और उसके बिना रहना पड़े स्रीकृष्ण मित्रों फिर एक बार बहुत बहुत हारदिक स्वागत है आप सभी का आज हम बात करेंगे इस नाम बाले लोगों के बारे में यानि इस नाम बाले नाम की लड़कियां कैसी होती है यानि अगर आपके नाम का प्रताम अच्छा रंग्रेजी के एस लेटर से सु सकते हैं तो यहाँ पर इस नाम बाली महिलाओं के बारे में बात करेंगे तो चलिए मित्रों जान लेते हैं कि इस नाम बाली लड़कियां कैसी होती है इस नाम बाली लड़कियां जो होती है बहुत तेज बुद्धी की होती है यानि बुद्धिमान होती है और बहुत ही ज प्रति से बहुत प्रेम करने वाली होती है बहुत ही बेभार कुसल होती है और सोतंतर रहना पसंद करती है सोतंतर इनको बहुत पसंद होती है अपने घर परिवार से बहुत प्रेम करती है या कहें अपने परिवार के लिए पूरी तरह समर्पित होती है बिल्कुल सीधी बात कहती है घुमा फिरा कर बात नहीं करती है जो कुछ भी सोचती है वो ही बा पहली पसंद होती है इसलिए इनको रोकने टोकने की कोसिस करना बेर्थ होता है अगर आपने इनको रोकने टोकने की कोसिस की तो संबंद खराब हो सकते है यानि इनका मोड खराब हो सकता है गब क्या करेंगी ये जानना किसी के भी समझ से परे होता है और ये अपने जीवन के जुड़े फैसले लेने के लिए कभी किसी पर निर्वर होना पसंद नहीं करती है सुखी जीवन जीने के लिए नीजी सुतंतरता इनकी पहली पसंद और आवशक्ता होती है सच्चे अर्थों में एक मानपतावादी इस्त्री की छबी पर खरी उतरती है क्योंकि दूसरों की साहता में सबसे आगे रहती है यात्रा करना ग्यान बर्धन को बढ़ाने में बहुत आगे होती है और ब्यक्तिगत इस तर पर प्रगति पसंद है लेकिन अपने कारण वो दूसरों को बदलने के लिए मजबूर नहीं करती है दूसरों से अपने प्रतिवफादारी की जितनी आसा रखती हैं उतना ही प्रयास अपनी ओर से भी करती हैं दोस्ती और रिष्टे को निभाने में दूसरों की भावनाय समझने की अपनी विश्यस्ता के कारण इनके रिष्टे अधिक टिकाओ होते हैं और लंबे समय तक रिष्टे चलते हैं या कहना चाहिए जीवन भरसात निभाती हैं अगर ये जीवन साथी हैं तो इनको आप महंगा उपहार देकर या कोई महंगी यात् बूस नहीं कर सकते हैं इनका प्रेम और ध्यान आकरशित नहीं कर सकते ये तब तक किसी के साथ दिल से नहीं जुड़ती हैं जब तक वो बख्त इनकी सोच विचार से मेल नहीं खाता हो और ये जो होती हैं इनकी मुसकाराःट किसी को भी अपनी और खीचने वाली होती है इनको एक सुतंत रेबं मजबूत रादों वाली महिला कहा जा सकता है। ये महिला मानसिक रूप से बहुत ही मजबूत होती है। इनकी निजी सुतंता इनको सर्वप्री होती है। इनके दिल में जगे बनाना इतना आसान नहीं होता है। अगर आप इनके दिल और नजर में बस गए तो फिर इनकी पूरी वफादारी की आसाहप कर सकते हैं। किसी के साथ भावनात्मक रूप से जुड़ने में लंबा समय लेती हैं। पूरी जाच परक के पस्चात ही किसी को अपने जीवन का हिस्सा बनाती हैं। मजबूत इरादों वाली, सुतंत्ता पसंद करने वाली और चुनोतियों को पूरा करने के लिए तियार रहती हैं। और ये अगर इनके साथी को भी कभी कोई चुनोती आती है तो उसके साथ भी ये पूरा सहयोग करती हैं। आत्म निर्वर सुतंत्र क्यों नहों लेकिन अपनी भावनाओं को खुलकर व्यक्त करने में थोड़ा समय लगाती हैं, एक बार जब इनको पता लगता है कि आप इनके विचारों से मेल खाते हो, इनकी सुतंत्रता में कोई रुकावट नहीं बनोगे, तब जाकर ये महिला आ आप से अपने दिल की बात कर सकती हैं और आप से दिल जोड सकती हैं, प्रेम समंद में अपने साथी को खुश करने के लिए अपनी ओर से कोई कमी नहीं छोड़ती, कई बार इसी कारण थोड़ा अप्रत्यासित विवहार भी कर जाती हैं, सुतंत्रता इनको बहुत ज़्या अपने माता-पिता से बहुत प्रेम करती हैं, हाला कि बेकई बार इन से दूर हो सकती हैं, लेकिन इस से उनके प्रेम में कोई फर्क नहीं पड़ता, सम्मान में कोई फर्क नहीं पड़ता, अपने माता-पिता का पूरा सम्मान करने बाली होती हैं, और ये जो महिला होती है इनके बच्चे बास्तम में इनके मजबूत विक्तित्व से लाब उठा सकते हैं परिवार की देखफाल करने में पीछे नहीं हटती हैं भले ही इनको इसके लिए कितनी भी कठनाई उठानी पड़े अपने स्वयम के परिवार की कमजोरियों को दूसरे से छिपाने के बजाए उनको दूर करने का प्रयास करती हैं अपनी इस बात पर इनको गर्ब होता है किसी के लिए भी अपनी नेतिकता और सुतंतता और आदर्सों से समझोता करने के लिए तियार नहीं होती है उनकी करणवा और न्याय की प्रबल भावना उनके कारें और विचारों को मारदर्शन करती है ये बहुत मिलनसार होती है दोस्तों के बीच रहना पसंद करती है और अपने प्रियजनों की मदद के लिए हमेसा त्यार रहती है किसी ऐसे बिक्ति के लिए अपने स्वारत का त्याग भी कर सकती है जिसे वे एक सचा साथी मानती है एक बार इन्होंने किसी बात के लिए अगर अपना मन बना लिया तो इसे बदलना बास्तम में कठिन हो सकता है स्वाभावी रूफ से गुण उन लोगों के लिए परिशान कर सकता है सबसे बड़ा परिशानी का कारण हो सकता है जो उनके साथ अपने बिचारों का आदान पुदान करने की कोसिस करते हैं संबेदंसिल होती है और नए लोगों के साथ गरम जोसी से मिलने में थोड़ा समय लेती है काफी अंतर मुखी होती है और किसी के सामने खुल कर बात नहीं करती है वे गहरे संबंधों में विश्वास करती है इसलिए उनके साथ संबंध बनाने के लिए आपको इनका विश्वास हासिल करना होगा और ये लोग उनकी तरफ आकर्सित होती है जो उनकी तरह ही बुद्धिमानली लोग हो बेश सबसे इमांदार और वफादार साथी हो सकती है बास्तम में उनके सम्मंध समाप्त होने के बाद भी अपने साथी के साथ सबसे अच्छे मित्र के रूप में रिष्टे बनाया रखती है और ये लोग चाहें बेडरूम हो और चाहें बाहर हो दोनों जगए खुले विचारों बाली होती है जितनी अच्छी ये मित्र होती हैं उतनी अच्छी प्रेमी प्रेमी का भी हो सकती हैं और अच्छी जीवन साथ ही भी हो सकती हैं अपने अच्छे मित्रों को बहुत महत्तो देती हैं और बे लंबे समय तक चलने वाले जिस्तों में विश्वास रखती हैं ऐसे लोगों से नफ और अपने मित्रों के साथ जीवन के किसी भी उतार चढ़ाओ का सामना करने में मदद करने के लिए हर समय त्यार रहती है अपने साथी के साथ भी हर समय ये खड़ी रहेंगी और जीवन साथी के साथ सभी उतार चड़ाओ का सामना करेंगी सामाजिक और धर्म से जुड़े कार्यों में बढ़ चड़ कर हिस्सा लेने वाली होती है फिर चाहदान करना हो या धर्म कर्म का कोई कार्यों ये आपको सबसे आगे मिलेंगी ये जैसे सामने होती है पीट पीछे भी बैसी ही होती है अगर कोई इन से मदद मागे तो उसकी तुरंत मदद करती है पर अगर आपने जूट बोलकर इन से कोई मदद मागी तो ये तुरंत पहचान लेती है ये विशेष्टा होती है इन में दार्शनी की तरह होती हैं इनकी बात सटीक होती है या कहें तो इनकी बात में लोजिक होता है इसलिए लोग इनकी सलाह मानते हैं बहुत महनती होती हैं जो सोच लियाव से पूरा करके ही दम लेती हैं अगर इनकी सिछा पूर्ण ना भी हो पाई हो फिर भी जिस कारी को करती है उसमें एक leadership quality आपको देखने को मिल जाएगी यानि कारी को बहुत ही सही ढंसे करती है इसलिए इनको पैसों की कमी नहीं रहती चाहें कितना भी संखर्श करना पड़े फिर भी ये अपनी लगन और मेहनत से सफल हो ही जाती है अगर व्यापार का पैसों की कमी नहीं होने देता बैसे ये धन के मामले में भाग्यवान भी होती है बुद्धिमान होती है इसलिए धन कमा ही लेती है अगर कमाने की बात आती है तो वहाँ पर ये ब्यापार कारोबार और नोक्री में भी अच्छा कर सकती है इनकी उसी के साथ निपती है ये क बार बार मिलना और बात करना चाहेगा ये दोस्त बहुत जल्दी बना लेती है लेकिन अगर दोस्ती में कोई इन से जूट बोलता है तो बहुत जल्दी जान लेती है और उससे दूर हो जाती है या कहें तो मित्रता नहीं रखती है रिष्टों में जूट बरदास्त नहीं कर पाती पर जिससे प्रेम करती है उसको बहुत प्रेम करती है और उस पर अपना एका अधिकार रखने की कोशिस करती है इनका प्रेम सिर्फ इनका हो ऐसा सोचती है ये लोग ये आसानी से किसी को अपना नहीं बनाती दिल की बहुत अमीर होती है अपनी फिलिंग्स खुल कर नह नहीं बताती जिसके साथ होती हैं उसके साथ सुद्दुक में हमेशा साथ रहती हैं अपने रिष्टों को जीवन के अंतक निभाने का प्रयास करती रहती हैं तो कुछ इस तरह की होती है इस नामबाली लड़कियां तो मित्रों आज मैंने आपसे इस नामबाली महिला कैसी हो आप सबी स्वस्थ रहें, आईश्मान रहें, धन्वान रहें, ऐसी मेरी श्री कृष्ण भगवान से प्रार्थना है, जै श्री कृष्ण